हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम शुरू करने जा रहे हैं पाठ दस, अक्ल का तुम्बा। चित्र पर आधारित गतिविधि। दिए गए खाली स्थान पर एक घड़े का चित्र बनाइए, साथ ही बताइए कि घड़ा किस किस काम आता है। पाठ प्रवेश। पाठ में ईरान के बादशाह के बेवकूफ भरे संदेश के विषय में बताया गया है और उस संदेश का बीरबल ने कितनी चतुराई से जवाब दिया, आइए पढ़ते हैं। आइए शुरू करते हैं। कहते हैं कि एक बार अकबर के पास ईरान के बादशाह ने एक संदेश भिजवाया। सुना है आपके पास नवरत्न है, अगर थोड़ी सी अकल भेज दे तो बड़ी कृपा होगी। अब अक्ल भेजे कौन? अंत में अक्ल भेजने का काम बीरबल को मिला। बीरबल ने तीन ऐसे घड़े बनवाए जिनका मुंह बिल्कुल सकरा था और आकार काफी बड़ा। फिर उसने बढ़िया किस्म का तुम्बे का बीज मंगवा कर उगाया। जब उसमें फल लग गए तो एक एक फल उनमें डाल दिया। जब वे फल बढ़कर पूरा तुम्बा बन गए तो बीरबल ने उन्हें काट लिया और घड़े का मुंह बंद करके उन्हें ईरान के बादशाह के पास संदेश भिजवाया कि इन घड़ों से अक्ल निकाल ले और घड़े वापस भेज दे। ईरान का बादशाह पहले तो यही ना समझ पाया कि आखिर इतने बड़े तुम्बे इन घड़ों में कैसे जा सके होंगे। थोड़ी देर बाद इस पहेली का अर्थ शायद वह समझ गया और अपनी बेवकूफी पर बहुत हंसा। शब्द वाटिका, नवरत्न, नौरत्न, नाइन जेम्स, सकरा, छोटा, नैरो, बेवकूफी, मूर्खता, फुलिशनेस। क्या आप जानते हैं गर्मियों के दिनों में आज भी कई घरों में मिट्टी से बना घड़ा नजर आता है। भारत में आज भी मटके या घड़े में पानी रखने की परंपरा है। मटके में पानी ठंडा और मीठा होता है। विचार मंथन, क्या होता अगर अक्ल भेजने का काम बीरबल को ना सौंपा होता? खोजबीन, इंटरनेट गतिविधि। इंटरनेट की मदद से अकबर के दरबार के नौ रत्नों की सूची बनाइए। रोचक जानकारी, चिकने घड़े पर पानी नहीं ठहरता, यह एक कहावत है। इसका अर्थ है बेशर्म आदमी पर किसी बात का कोई असर नहीं होता। धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए पढ़ा हुआ वापस पढ़ें।